वेलकम टू रजनी के रेसिपी तो आज मैंने बनाई है फ्रेंच बीन्स की सब्जी तो यह सब्जी बहुत ही फायदे मंद रहती इसके अंदर पोटेशियम काइब्रो हाइडरेट प्रोटीन विटामिन ए बीसी लो मेगनेशन बहुत सारे इतात्त होते हैं जो हमारे सरीर को और रिजन प्रांट है तो यह सब्जी बहुत अच्छी है तो चलिए रेस्पी स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंच बींस बनाएं जाने थे हैं तो सबसे पड़ाम इससे दो दो लेते हैं तो फ्रेंच बीनस को मैंने दोक के से छोटटे टुकड़ों में कट कर लिए यह देख तेल को गरम होने देंगे मिसमें डालेंगे आधा चम्मत जीरा एक छुड़ी चम्मत जीरा और राई भून लेंगे अच्छे से हींग डालेंगे दो जुटकी जितना लसन डालेंगे पांसे च्छे लसन की कल्या ले थी जिसे में चुटकी टिकड़ों में कट कर लिया था तो बोल्डर कलर का लसन हो गया है इसमें डालेंगे एक चुटा प्याच प्याच को भी हम ढूल लेंगे हलका सुने रहा और यहां मैंने एक हरी मिर्ची कट करके डाली है प्रेंच बीन्स कट करके लिए आप वो डाल देंगे तो इसको दो मिट तक हम भूल लेंगे ऑल के साथ चला लिए अच्छे से तो एक दो मिट तक हमने इसे भून लिया है इस पर ओल के अच्छे से कोटिंग आ गई है इसमें डालेंगे एक बड़ा आलू जिसे मैंने कट्टर के लिए वो डाल देंगे आलू को मैंने एक मिलिया था इसमें में डालेंगे मसाले यह की कम कर देंगे यह में जादा चममच अल्दी पाउडर एक चममच लाल रिच पाउडर एक चममच धनिया पाउडर नमक डाल रही हो एक चमच अच्छे से मसाले को मिक्स कर देंगे अच्छे साथ ए मैंने आदा मेट तक कर लिया था अच्छे से भुनगे मसाले मैं इसे कावर कर करके रखेंगे तो पांच मीठ हमें हो गए है कि दिखिए हमारे आलू यह तक अच्छे송 हम इसमें डालेंगे अब टमाटर तो एक छोटा साइस के टमाटर कटकर करिया थो डाल देंगे टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे करें चेहां कि पेफर हैं थोग कर देंगे दो तीन मीट के लिए चब तक रमाटल पकते हैं तो दोसे टीन मीट हो गया है या हमारे टमाटल सॉफ्ट हो गया इह देखिए तो यह हमारी सब्जी तैयार है तो हम हाई फ्लेम पर एक मिट तक और चला लेंगे इसे जो नमी मौश्यर है वो ड्राय हो जाए तो हमें गरम मसाला डाल रहे हूं और यसे चला लेंगे एक मिट तक तो हमारी सब्जी बनके तयार है तो इसमें डालने महरा धनिया सब्जी को सर्व कर लिया है तो आप यह सब्जी बना जरूर घर पर बनाएं और कैसी बनी अपने अनुभाव कामेंड में शेयर करें थेंक यू